आप देख रहे हैं बॉलिवुट के स्ट्री बॉलिवुट की डेशी गल प्रियंका चोपरा तीन साल के बाद अपने वतर यानिकी इंदियाब वापस आ गई है प्रियांका चोप्रा मशूर हॉलिवुट सिंगर निक जोनस से शादी करने के बाद अमेरिका में ही सेटल हो गए थी इसके बाद प्रियांका चोप्रा के हर एक फैन को बस इसी का अंतिसार रहता है कि वो भारत कब लोटेंगी कुछ दनों पहले ही प्रियांका चोप्रा जब भारत वापस आई तो इस बाद समगी फैन्स की खुशी दोस साथपयास्वान पर पहुँच गई थी लेकिन ऐसे बीच अब प्रियांका चोप्रा के एक लुक की बज़े से उन्हें जम कर ट्रोल भी किया जा रहा है कई सोचल मेर्या यूजर्स का ये मानना है कि अब प्रियांका चोप्रा पर विदेशी रंग चड़ चुका है विदेश में सैटल होने का प्रियांका चोप्रा को जबी भी किसी खास मौके पर या फ़िट योहार में ट्रेडिशन लवतार में देखा जाता है तो इंडिया में उनके फैंस काफी ज़ादा खुश होते हैं लेकिन तीन साल के बाद भारत वापस लोटी प्रियंका चोपड़ा के एक लोग पर उन्हें जमकर छोल कर दिया क्या उनका ये लोग का यूजर्स को पसंद नहीं आ रहा है तब ही तो जहां एक तरफ सोचल मीरिया पर प्रियंका चोपड़ा के हैस्टाल का मजाग बनाया जा रहा है तो वहीं आप कुस यूजर्स तो उन्हें देशी गल मानने से ही इंकार कर रहे हैं प प्रयांका चोपरा का एक वीडियो जमकर वारेल हो रहा है जिसमें प्रयांका मुंबाई के एक इवंट में पहुंच हुई ही यहां पर कार्बंस उतरने के बाद प्रयांका ने पेपराजी के सामने एक से बढ़कर एक पोस्ती है प्रियंका चोप्रा ने इस इवेंट के लिए वाइट कलर का क्रॉप टॉप और ऑफ वाइट प्लाजो क्यारिक किया हुआ था पर इस दौरान जिसकी सबसे जादा चरचा रही वह थी प्रियंका चोप्रा की हैस्टायल जहां कुछ लोगों वह तो उनकी हैस्टायल पसंद आए तो वहीं कछ लोगों को अब उनकी यहीं श्य। नहीं हा बता दे कि 3 साल के बाद प्रियांका चोपरा जब इंडिया वापस आई है तो व अपनी बेटी के बीना ही इंडिया वापस आई है जिसकी वज़े से अभी उन्हें काफी ज़ादा चॉल गया था झाल झाल